Hey guys, welcome to my channel RV Anju. आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक ब्रेकफास्ट स्नैक recipe. सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ये रेसिपी सूजी से बनने वाली है और साथ ही में इसमें जो भी इंग्रेडिएंट्स लगने वाले हैं वो घर में इजीली अवेलेबल होते हैं। अगर इस रेसिपी के सारे सीक्रेट्स आपको जानने हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। तो चलिए दोस्तों, अब हम देर नहीं करते हैं, रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो दोस्तों, इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक मीडियम साइज का आलू लिया हुआ है, जिसे मैंने कद्दूकस में ग्रेट कर लिया है और साफ पानी से धुल लिया है। अब हमने क्या करना है, एक चम्मच इसमें नमक डालेंगे। अब इस नमक को इस ग्रेटेड आलू में हम अच्छे से मिक्स करेंगे। नमक मिक्स करने के बाद इसे हम 10 मिनट के लिए साइड में रख देंगे। और इधर मैंने एक बाउल लिया हुआ है जिसमें मैं 1 कप सूजी और 1 कप बेसन ले रही हूँ। हमें सूजी और बेसन की मात्रा बराबर ही रखनी है। और साथ ही में मैं इसमें 1 कप के करीब दही मिला रही हूँ। अब हम सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। ये दही जो मैंने यहाँ पर लिया हुआ है ये घर की जमाई दही है, आप कोई सा भी दही यहाँ पर यूज कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जाए इसे अभी सब्सक्राइब करें। और अगर आप मेरी ये वीडियो मेरे फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो मेरे फेसबुक पेज को फॉलो एंड लाइक करना ना भूलें, जिससे मेरी सारी लेटेस्ट वीडियो आप तक आसानी से पहुंच जाएगी। ये देखिए, सारी सामग्री मिक्स हो गई है। तो चलिए अभी इसे भी हम साइड में रख देते हैं। तो चलिए इधर अब हम ग्रेटेड आलू की तरफ चलते हैं। नमक डालने के बाद आलू का सारा पानी बाहर आ गया है। इसे यूं दबाकर आलू के सारे पानी को हम निकाल लेंगे और आलू के लच्छों को निकालकर अलग रख लेंगे। अब हम इन आलू के लच्छों को इस बैटर में डालेंगे और इसे अच्छे से मिला लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, हमने आलू को बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। और अब इसमें हम एक मीडियम साइज का छोटे छोटे टुकड़ों में कटा हुआ टमाटर डालेंगे। साथ ही में मैं यहाँ पर बड़ी वाली ग्रीन चिली का यूज़ कर रही हूँ, इसे भी हम छोटे छोटे टुकड़ों में कट करके डाल लेंगे। इसके बाद एक मीडियम साइज का प्याज कट किया हुआ डालेंगे। इसके बाद 2 चम्मच नींबू का रस, आधा चम्मच अदरक का पेस्ट, आधा चम्मच लहसुन का पेस्ट, 1 चम्मच हरी मिर्च का पेस्ट और कुछ हरी धनिया के पत्ते मिलाकर हम सारी सामग्री को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सारी सामग्री मिक्स कर लेने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच चाट मसाला पाउडर, 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर, 1/4 चम्मच हींग, आधा चम्मच सब्जी मसाला पाउडर, 1/4 चम्मच काला नमक और उसके बाद साथ ही में हम इसमें डालेंगे स्वादानुसार नमक। नमक को हमने बहुत ही सावधानी से डालना है क्योंकि हमने इसमें काला नमक भी यूज़ किया हुआ है। साथ ही में अब सारी सामग्री को अच्छे से मिक्स करेंगे। सारी सामग्री मिक्स करते हुए इसमें हम आधे कप के करीब पानी मिलाएंगे और फिर इसे अच्छे से मिक्स करेंगे।
ये देखिए दोस्तों, हमारा बैटर अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो अब इसे हम ढक कर 10 मिनट के लिए साइड में रख देंगे। ये देखिए दोस्तों, हमारे 10 मिनट हो चुके हैं। तो चलिए अब हम प्लेट को निकाल लेते हैं और इसके बाद हम इसमें आधा चम्मच के करीब मीठा सोडा डालेंगे। मीठा सोडा डालने के बाद 2 से 3 चम्मच इसमें हम पानी डालेंगे और सारी सामग्री को फिर से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, मीठा सोडा डालने के बाद बैटर थोड़ा सा फूल जाता है। सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स करने के बाद अभी इसे हम साइड में रख देते हैं। इधर मैंने एक फ्लैट सरफेस का बर्तन लिया हुआ है, आपने भी ऐसा ही कोई बर्तन लेना है। यहाँ पर मैंने 1 से 2 चम्मच रिफाइंड ऑयल लिया हुआ है। इसे बर्तन के सभी तरफ अच्छे से ऐसे ही लगा देंगे जैसा आप देख रहे हैं। अब हमने जो बैटर बनाया हुआ है उसे इसमें डाल देंगे। बर्तन में बैटर डालने के बाद हम बर्तन को ज़मीन में 2 से 3 बार ऐसे टैप करेंगे जैसा कि आप देख रहे हैं, जिससे ये बैटर अच्छे से सेट हो जाएगा। और इधर मैंने पहले से ही इडली वाले बर्तन में पानी गर्म होने के लिए रख दिया था। आप इसकी जगह पर कढ़ाई या भगोने का भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें हम एक स्टैंड लगा दे रहे हैं जिस पे ये बैटर रखेंगे। स्टैंड लग चुका है, तो चलिए अब हम बैटर भी रख देते हैं। गैस की फ्लेम को मैंने मीडियम पर रखा हुआ है। इसे ढककर हम 15 मिनट के लिए पका लेंगे। 15 मिनट हो गए हैं, तो चलिए अब इसे हम खोल लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये बहुत ही अच्छी तरीके से पक चुका है। तो चलिए अब इसे हम बर्तन में निकाल लेते हैं। इस बर्तन के ऊपर एक प्लेट रखेंगे और प्लेट को ऐसे ही पलट देंगे जैसा कि आप देख रहे हैं। इसे हम ऊपर से 2 से 3 बार टैप करेंगे। ये देखिए दोस्तों, इसे हमने प्लेट में निकाल लिया है। अब इसे हम पीसेस में कट करेंगे। कट करने के बाद इसे हमने फ्राई करना है। हम इसे सैलो फ्राई करने वाले हैं। इसे सैलो फ्राई करने के लिए 3 से 4 बड़े चम्मच रिफाइंड ऑयल डाल रही हूँ। तेल गरम हो चुका है, तो चलिए अब एक एक पीस उठाकर इस पे फ्राई होने के लिए डाल देते हैं। हमें इसे हल्का ब्राउन होने तक सेकना है। एक तरफ हो चुका है, तो चलिए अब इसे हम पलट लेते हैं और हम दोनों तरफ इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। ये देखिए दोस्तों, सारी पीसेस अच्छे से पक चुकी हैं। तो चलिए अब इसे हम सर्व कर लेते हैं। इसे आप धनिया की चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलिए दोस्तों, अब हमें इजाज़त दीजिए, मिलते हैं नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय एंड टाटा।